Good morning all of you. Today we solve example 6.5. In a primary circuit of a potentiometer, a battery of EMF is 2.2 volt. आपके पास क्या है बेटा, एक पोटेंशियोमीटर का प्राइमरी सर्किट है। तो ये हमारा सेल क्या होगा, ईपी, और इस ईपी की वैल्यू कितनी है आपके पास, 2.2 volt and internal resistance 1 ohm. तो इसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो इसके सीरीज में कनेक्टेड होगा, जिसको हम लोग स्मॉल are से रिप्रेजेंट करते हैं, कितना है 1 एंड ए रियोस्टेट, साथ में क्या कनेक्टेड बेटा, एक रियोस्टेट। रियोस्टेट आपने लेबोरेटरी में देखा है, फिजिक्स लैब में, जो करंट को कंट्रोल करता है। इस रियोस्टेट के रेजिस्टेंस को हम लोग आर डैश से रिप्रेजेंट करते हैं और इसकी वैल्यू कितनी है बेटा, 20 ओम। इसका मतलब ये है कि ये जो आर डैश है इसकी दो वैल्यू होगी। इस आर डैश की एक होगी मिनिमम वैल्यू जो कहाँ से स्टार्ट होगी, जीरो से, और एक होगी आर डैश की मैक्सिमम वैल्यू जो कितना होगा, 20। इसका मतलब हम लोग इस आर डैश को कंट्रोल कर सकते हैं, इसकी वैल्यू को हम कम भी कर सकते हैं और इसकी वैल्यू को हम लोग बढ़ा भी सकते हैं, इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो मिनिमम कितना कर सकते हैं, जीरो, और मैक्सिमम हमें गिवन है कितना लिया जा सकता है इससे, 20 ohm. Range are connected. If the length of potentiometer wire, इसको क्या किया, एक पोटेंशियोमीटर वायर से कनेक्ट कर दिया, और ये हमारा पोटेंशियोमीटर वायर कौन है, ए बी आपके पास, इसका लेंथ गिवन है, इस वायर का लेंथ कितना है, 10 ओम, और इस वायर का रेजिस्टेंस भी आपके पास गिवन है जिसको हम लोग आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, 20 ओम। सॉरी ये लेंथ है, लेंथ किस में आएगी बच्चा, मीटर के अंदर। क्लियर है। Then calculate the minimum and maximum value of potential gradient. आपको पोटेंशियल ग्रेडियंट की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सबसे पहले मुझे बताइए पोटेंशियल ग्रेडियंट होता क्या है, कि potential drop in per unit length. Potential कितना अप्लाई किया, ईपी, टोटल लेंथ कितनी है, एल, तो ईपी बाई एल का रेशियो क्या होगा, पोटेंशियल ग्रेडियंट। ठीक है, जैसे आप इस सर्किट से कनेक्ट करेंगे तो इसमें क्या फ्लो होगी, एक करंट। करंट होता क्या है सर, करंट होता है कितना ईएमएफ है यहाँ, ईपी अपॉन टोटल रेजिस्टेंस। तो कितने रेजिस्टेंस दिख रहे हैं, तीन, small R, R dash and R, और ये तीनों कैसे कनेक्टेड हैं, सीरीज के अंदर। तो small R plus R dash plus capital R, ये आपके पास क्या है, टोटल रेजिस्टेंस, ये आई की वैल्यू है।
ई पी को क्या ले सकते हैं सर? ई पी को तो होता है I R. क्या होता है? I R, current multiply by resistance. Value put करें, ई पी को क्या लिख रहा हूँ मैं? I R upon L equal to I की वैल्यू हमें पता है कितनी होती है आपके पास सर, आई की वैल्यू होती है E P upon R plus small R plus R dash multiply में आर बाई एल। ये आपके पास पोटेंशियल ग्रेडियंट का क्या है, फॉर्मूला है। और ये पोटेंशियल ग्रेडियंट की कितनी वैल्यू कैलकुलेट करके देगा आपको? दो, एक तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू और एक इसकी मिनिमम। ध्यान दीजिए यहाँ पे x की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी सर? ये हमें क्या चाहिए? मैक्सिमम। अगर ये चीज़ हमें मैक्सिमम चाहिए तो इसको क्या करना पड़ेगा, ये जो नीचे डिनोमिनेटर इसका पार्ट है तो इसको क्या करोगे आप लोग बेटा? मिनिमम। ध्यान दीजिए यहाँ पे आर फिक्स है, कितना है? ट्वेंटी ओम। स्मॉल are की वैल्यू फिक्स है, कितनी है? वन ओम। अगर मैं इस आर डैश को मिनिमम लूँ तो ये एक्स क्या हो जाएगा? मैक्सिमम। और आर डैश की मिनिमम वैल्यू कितनी है? जीरो। तो हम कह रहे हैं अगर आपको एक्स मैक्सिमम चाहिए तो आपको आर डैश क्या लेना पड़ेगा? मिनिमम, और कितना लिखना है? जीरो। वैल्यू पुट करें, ई पी की वैल्यू कितनी है? टू पॉइंट टू अपॉन are कितना है? ट्वेंटी प्लस स्मॉल are कितना है? वन प्लस आर डैश कितना लेना है यहाँ पे? Zero multiply by capital R कितना है? ट्वेंटी अपॉन लेंथ कितनी है? टेन। सॉल्व आउट कर लीजिए इसको, जीरो से जीरो के cancel out, two multiply two point two कितना हो जाएगा आपके पास? फोर पॉइंट फोर डिवाइड बाई कितना? Twenty one. Four point four में आप लोग ट्वेंटी वन का डिवाइड करोगे तो रिजल्ट आएगा जीरो पॉइंट टू वन और यूनिट क्या होता है बेटा इसका? वोल्ट पर मीटर। ये तो आपने क्या निकाली इसकी मैक्सिमम वैल्यू। अगर आपको एक्स की क्या चाहिए? मिनिमम। इसका मतलब ये हमें कम से कम चाहिए, तो ये जो पार्ट है ये क्या होगा? मैक्सिमम। ये पार्ट क्या होगा? मैक्सिमम। अब ये दो वैल्यू तो फिक्स है, तो अगर ये मैक्सिमम होगा तभी तो ये पार्ट मैक्सिमम लिखा जा सकता है। तो एक्स मिनिमम के लिए आर डैश की वैल्यू क्या चाहिए? मैक्सिमम। और आर डैश मैक्सिमम कितना होता है? ट्वेंटी। तो इसकी वैल्यू कितनी रख दोगे? ट्वेंटी। एक्स मिनिमम का फॉर्मूला क्या बन जाएगा? एक्स मिनिमम का फॉर्मूला बनेगा आपके पास E P upon R plus small R plus R dash maximum multiply by R by L. E P की वैल्यू है टू पॉइंट टू, आर की वैल्यू कितनी दे रखी है, ट्वेंटी अपॉन आर की value twenty plus small R की value one plus R dash maximum कितना है ट्वेंटी और लेंथ कितनी है बेटा टेन। जीरो से zero cancel out, two point two multiply two कितना फोर पॉइंट फोर, ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर्टी, फोर्टी और वन फोर्टी वन, फोर पॉइंट फोर में फोर्टी वन का डिवाइड करोगे तो वैल्यू आएगी जीरो पॉइंट वन वन और ये लिखा जाएगा वोल्ट पर मीटर। ये क्या आया मिनिमम पोटेंशियल ग्रेडियंट, और ये क्या है आपके पास बेटा maximum potential gradient. Thank you.